अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज फिर हाजिर हैं हम अपने फिज़िक्स लैब में एक नए लेक्चर के साथ, जिसके अंदर हमने NOT Gate को यूज़ करके Fire Alarm को डिज़ाइन करना है। और हमने जिस डिवाइस को इस प्रैक्टिकल में यूज़ करना है बेसिकली वो डिवाइस ये है हमारे पास बॉक्स में ही, और इस बॉक्स में ही हमारे पास NOT Gate ऑलरेडी फिक्स है और हमने चेक करना है कि ये Fire Alarm कैसे वर्किंग करता है। तो आइए हम चलते हैं अपने प्रैक्टिकल की तरफ, लेकिन उससे पहले हम सर्किट डायग्राम देख लेते हैं कि हमारे पास सर्किट डायग्राम बेसिकली जो यहाँ पे शो की गई है इस डिवाइस के ऊपर वो कैसी है। जैसा कि आप बोर्ड पे देख सकते हैं, ये हमारे पास बेसिक सर्किट डायग्राम है हमारे Fire Alarm की, जिसको हमने डिज़ाइन करना है NOT Gate को यूज़ करके, या ऑलरेडी हमने डिज़ाइन किया हुआ है इस डिवाइस के अंदर या इस बॉक्स के अंदर। हम इस बॉक्स को यूज़ करने जा रहे हैं और हम देखेंगे कि हमारे पास Fire Alarm कैसे वर्किंग करता है। तो आइए चलते हैं हम अपने प्रैक्टिकल की तरफ। जी स्टूडेंट्स, ये हमारे पास ऑपरेटर्स है जो हमने यूज़ करना है Fire Alarm के लिए, जिसके अंदर हमारे पास ये पावर सप्लाई है, कनेक्टिंग वायर्स हैं और ये बॉक्स है हमारे पास जो बेसिकली Fire Alarm का काम करेगा। और जैसा कि हमने डिस्कशन में ये बात की है कि हम Fire Alarm का सर्किट यूज़ करने जा रहे हैं बाय यूजिंग NOT Gate, तो ये हमारे पास यहाँ पे NOT Gate लगे हुए हैं। यहाँ पे हमारे पास एक आईसी भी मौजूद है। ये दो टर्मिनल हैं जिनके साथ हम पावर सप्लाई अप्लाई करेंगे 5 वोल्ट की इनपुट के लिए। और ये हमारे पास हीट सेंसर या थर्मिस्टर भी कह सकते हैं इसे, ये हमारे पास हीट सेंसर है। और इसी तरह हमारे पास अगर देखें यहाँ पे हमारे पास स्मोक सेंसर भी लगा हुआ है और यहाँ पे हमारे पास ये बजर है। इस ऑपरेटर्स को यूज़ करके हम दो डिफरेंट काम ले सकते हैं या दो डिफरेंट प्रैक्टिकल्स कर सकते हैं। एक है हमारे पास हीट सेंसर्स को यूज़ करके हम फाइंड कर सकते हैं Fire Alarm के लिए, और दूसरा हम स्मोक सेंसर को भी यूज़ कर सकते हैं। आज के इस प्रैक्टिकल में हम ये देखने जा रहे हैं कि ये सर्किट आपका हीट को कैसे सेंस करता है और हीट सेंस करने के बाद कैसे बजर बजना शुरू होगा और आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे कहीं पे आग लगी है या हीट के डिफरेंस की वजह से आपको पता चल जाएगा। जैसे ही आप ये बजर ऑन होगा या बीप सुनाई देगी, इस ये इस बात की इंडिकेशन होगी कि कहीं पर आग लगी है। आइए अपना सर्किट जोड़ते हैं। हमारे पास जो रेड टर्मिनल है बेसिकली वो red terminal of power supply से अप्लाई करेंगे। और याद रखिए कि जो रेड टर्मिनल है हमारे पास पावर सप्लाई का वो पॉजिटिव होता है और ब्लैक टर्मिनल हमारे पास नेगेटिव होता है। तो एक वायर हम नेगेटिव टर्मिनल से अप्लाई करने के लिए ब्लैक को ब्लैक के साथ ही अटैच करेंगे और negative terminal of the power supply हम ये वायर अप्लाई करेंगे।
और इसको हम यहाँ पे देंगे 5 वोल्ट की इनपुट। हमारा सर्किट कंप्लीट हो चुका है। ये सेंस करने के लिए हम इसके ऊपर हीट अप्लाई करेंगे। इसके लिए आप लाइटर यूज़ कर सकते हैं, मैच बॉक्स यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि ये हीट सेंस करेगा और ये बीप बजना स्टार्ट हो जाएगा। आइए अब पावर सप्लाई अप्लाई करते हैं और इस नॉब को यूज़ करते हुए हम पावर सप्लाई से यहाँ पे 5 वोल्ट का वोल्टेज अप्लाई करते हैं। अब ये वर्किंग कैसे करेगा, हम इसको हीट अप्लाई करेंगे। हीट सप्लाई करने के बाद हम ये देखेंगे कि किस पॉइंट पे आके ये बीप स्टार्ट होती है। उसके लिए हम लाइटर यूज़ कर रहे हैं। स्टूडेंट्स, आपने देखा कि जैसे ही मैंने लाइटर से इसको हीट अप्लाई की है और एक पर्टिकुलर अमाउंट के बाद जैसे ही इसने बीप करना स्टार्ट किया है, और ये तब तक बीप करता रहेगा जब तक कि इस हीट सेंसर को वो टेम्परेचर प्रोवाइड होता रहेगा या मिलता रहेगा। लेकिन जैसे ही वो एक पर्टिकुलर टेम्परेचर से वैल्यू लो होगी, आपकी बीप होना ये बंद हो जाएगी। हम दोबारा से एक बार अप्लाई करते हैं और देखते हैं। जितनी जल्दी आपका ये हीट सेंसर कूल डाउन होगा उतनी जल्दी आपकी बीप आना ये बंद हो जाएगी। ये हमारी वर्किंग थी Fire Alarm की। तो स्टूडेंट्स, ये था हमारा Fire Alarm जिसको हमने यूज़ किया और देखा हमने कि हमारा Fire Alarm कैसे वर्किंग करता है। जैसा कि आपने भी ये प्रैक्टिकल देखा, हमारा ये practical it will never take more than two और three minutes minutes to complete. तो ये हमारा प्रैक्टिकल था आज का, जिसमें हमने ये देखना था कि हमारे पास NOT gate को यूज़ करते हुए हमारा Fire Alarm कैसे वर्किंग करता है। नेक्स्ट लेक्चर में इंशाल्लाह हाजिर होंगे।